हेलो फ्रेंट, वैलकम बैक विजदा ब्लॉक्स आज हम टोमैतो और पोटैटो से घर पे फेसल करेंगे तो इसके निए एलरी वॉन इस्तमाल सैज का टोमैto इनदो उन पहले आछे से वास करेंगे वास करने के बाद हम इने कदूकस करेंगे यहां पे मैं कदुकस इसलिए कर रही हूँ ताकि मैं इनका जूस अच्छे से निकाल सकूँ आप चाहें तो इन्हें मिक्सर में पीस्किन का पेस्ट भी बना की यूज कर सकते हैं पर मुझे कदुकस करना ज्यादा एजी लगा तो मैं यहां पे इनका दुकस कर रही हूँ मैंने पोटैटो और टमैटो को फेकस के इसलिए लिया है ताकि हमारे स्कीन की जो प्रॉब्लम्स होती है बहुत अच्छा वर्क करते हैं इन सब चीजों के लिए तो हम इन्हें आप इसलिए फेसल के लिए यूज कर रहे हैं बच्छे voyez कहाता है सबोर टमैटो एकलो मैं ते उनका निकले यूज कने असलिए हैं वह बहुत दोनों आतल्यों कर लेंगे अब न कर लेंगे आप दोनों मेरे पोटैटो तोमैटो कर लिए वामीन के लिए मैं दोनों अदे कले तो इसकर बाले मैं 1 स्पून सुगर्स एड़ कर रहे हूं अब यहां पर हम फर्स्ट स्टेप में करेंगे क्लिंजिंग क्लिंजिंग आप फेशल करने से पहले आप अपने बालों को जरूर से क्लिंजिंग के लिए मैं यहां पर ले रही हूं कच्छा दूर और इसमें एड़ करें कुछ गुलाब की जल की बूंदे दोनों इंगरों कापाच मेंचे से मिक्स कर लेंगे फिर कॉटन की सहता से इसे पने फेस पे अपलाई करेंगे किलिंजिंग करने से हमारे फेस पे जो ड्रस्टो कह रहा हो जाते हैं बहुत अच्छे से रिमूव हो जाते हैं सकेंड करेंगे स्क्रबिंग के लिए जो हमने पोटैटो और टोमेटो को कदुकस किया हुआ था उसमें मैंने बहुत ही अच्छा स्क्रबिंग का काम करता है उसके बाद से में आपर टू स्पून काड यानी की दही एड कर रही हूं फिर यह आपस मच्छे से हम मिक्स कर लेंगे उ इसलिए हम बिल्कुल हलके-लके फिंगर की सहता से स्क्रबिंग करेंगे आप देख सकते हैं कि मैं कैसे इस कर शकते में सिर्फ 5 मिनट तक ही स्क्रब करना है इस करने से क्या होता है कि हमारे जो फेस्ट वडेड स्कीन वगरा हो जाते है वह पहले तीन यह लूज करता है फिर लूज करने के बाद इने अच्छे से यह रिमूब कर देता है बहुत लोग को ब्लैक हैट्स और वाइट्स की प्राबलम होती है इस क्रबिंग से यह दूर हो जाते है जो हमारे उपन पोर्स में डस्ट वगरा बैठ जाता है वह अंदर से जाकर कर देता है हमारे उपन पोर अधर से जाकर नरेश करता है हमारे स्कीन को सॉप्ट और अच्छे से मुस्टराजिंग करता है इसको बढ़ते हैं थर्ड स्टेप के तरफ थर्ड स्टेप में हम बनाएंगे मसाज क्रीम मसाज क्रीम के लिए मैं यहां पर ले यह टूइस्पून चावल का आटा यह आप से इhalf spoon honey i8 के जूस थे इनको हमारे टामिट ते मैं रहाते हैं इसको लौछ भीन हरारे बनाग चाहित Ο्टेप मेरेटAl daily हम के लेटाव ज्यूस करता है इंक सब्सक्राज इसको домой में हमारे 6 गयां पर दाज़वाँ है इसको सब्सक्राजिंग करता ही हमारे यहां इहां दही आट्स कर रही हूं दही कर रही है कि अधिक नरेश करता है तो आपस में अच्छे से में अधिक सकते हैं आप देख सकते हो कि हमारा कितना सा मसाज क्रीम बनके रेडी हो चुका है अभी अपलाई करेंगे मसाज विए बहुत ही जरूरी होता है मसाज करने से क्या होता है कि हमारे स्किन के जो अबरेज होती हो पावर उबड़ जाती है इसे हम जब भी कुछ अपने फेस पर अपलाई करते हैं तो हमारे स्किन के अंदर तक यह चला जाएगा आपकी skin को hydrate करता है हमारे skin पे जो नमी को काफी देर तक बनाए रखता है facial एक परका का treatment है जो हमारे skin के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है चाहें आप पार्लर में करवाई या घर पे भी आप किसी भी home remedy के थुरू facial कर सकते हों बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है आप चाहें तो आप महिनी में दो बहुत facial कर सकते है हमारे पास कितने ज़्यादा चीजे पड़ी रहती है घर पे जिससे हम facial कर सकते हैं हमारे स्किन को हाइडरेट करने के लिए हमारे जो एक नेच्रोस ग्लो देखने को मिलता है वह facial से ही मिलता है तो बहुत अच्छा option है आपके पास एक facial करने के लिए कि आप घर की चीजों से आप देख सकते हैं इसका effect मेरे face पे कैसे दिरेदर इसका glow आ चुका है अच्छा फिर पैक के लिए भी हम इसी को यूज करने वाले हैं हम इसे face पे अपने टेन मिनट तक छोड़ देंगे फिर ये ड्राई हो जाएगा जो face पैक का का यूज करने से क्या होता है कि हमारे स्क् कर लेंगे अपने face को वास करने के बाद अपने face पैक भी complete हो गया face वास करने के बाद अपने face पे कोई भी moisturizer लगाना ना भूले जो कि आपके face को सूट करता हूँ मैं यहाँ पर अपलाई कर रही हूँ जो कि हमारे स्कुन काफिसर मुस्ट चारजिंग करता है यह हमारा facial आप इसका natural effect मेरे face पे देख सकते हो मिलते है next video में thanks for watching